Hello friends, welcome back to my channel. मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए आलू के चिप्स की रेसिपी। इस आलू के चिप्स को आप एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। एक बार बनाएँ और साल भर के लिए रख सकते हैं। जब मन करे आप इसको फ्राई करके खा सकते हैं। जैसे हमारी नानी और दादी बनाती थी ना, मैं बिल्कुल उसी तरीके से इस चिप्स को बनाई हूँ। तो आपको ज़रूर पसंद आएगा। अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो आलू का चिप्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आलू ले लिया है और मैं थोड़ा ज़्यादा ही बनाई थी चिप्स, मैं बस आपको इतना ही रख के दिखा रही हूँ आलू। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा बड़ा साइज़ का आलू लिया है, आप मीडियम साइज़ के भी ले सकते हैं, बहुत ज़्यादा छोटा मत लीजिएगा। और जो नए आलू आते हैं ना, एकदम पतले पतले छिलके के चिप्स वाला आलू जो है ना मिलता है, तो आप मार्केट में जाके फरवरी मार्च में ये आलू आते हैं तो आप ले सकते हैं। इसका पतला पतला छिलका होता है। तो यहाँ पे मैंने आलू ले लिया है और आप चाहे तो आलू को धुल के भी ले सकते हैं, मैंने बिना धुले लिया है क्योंकि जब चिप्स कटेगा ना तो आलू तो धुलना ही है। तो यहाँ पे छिलका हम उतार लेंगे आलूओं के, सारे आलू हम छील लेंगे। और छीलने के बाद हमको ना डायरेक्ट इसको पानी में डालते जाना है, बाहर आपको नहीं रखना है वरना आलू लाल या काले पड़ सकते हैं, ठीक है। तो आपको नॉर्मल नल का जो पानी, तो इसे आ, पानी में हम डालते जाएंगे, आलू को पानी में हम डालते जाएंगे, छीलते जाएंगे और पानी में डालते जाएंगे, बाहर हमको नहीं रखना है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया स्लाइसर और आप एक भगोने में हमें पानी लेना है, पानी हमें आधा भगोना ही लेना है, उसके ऊपर स्लाइसर हम रख देंगे और इस तरीके से हम सारे चिप्स काट लेंगे। तो अगर आपको मोटा चिप्स चाहिए तो आप थोड़ा सा जब ऐसे स्लाइस करते हैं ना तो थोड़ा सा प्रेस कर देंगे तो मोटा निकलेगा आलू चिप का चिप्स कट के। और अगर आपको पतला चाहिए तो थोड़ा हल्के हाथ से स्लाइस कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सारे चिप्स कट करके हमने तैयार कर लिए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप। तो अब हम क्या करेंगे ना, यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे चिप्स को दो डिजाइन में काटा है, एक प्लेन है और एक थोड़ा सा ऐसे है लाइनिंग लाइनिंग, ठीक है। तो यहाँ पे अब ये जो चिप्स है ना, इसे बहुत ही अच्छे से धुलना है। अगर आप चिप्स को नहीं धुलेंगे ना तो इसमें जो स्टार्च है ना वो रह जाएगा। अगर ये स्टार्च रह जाएगा ना तो फिर आपके चिप्स काले पड़ सकते हैं, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना है कि आपको एक बाल्टी में पानी ले लीजिए और एकदम अच्छे से इसे खूब अच्छे से साफ़ कीजिएगा ताकि सारे स्टार्च आलूओं के निकल जाएं। तो तो अब हम क्या करेंगे, गैस ऑन करके और आधा भगोना पानी रख देंगे एकदम गर्म होने के लिए। तो हमने आधा भगोना पानी रख दिया है गर्म होने के लिए। जब हमारा पानी गर्म हो जाए तो उसमें हमको डाल देना है नमक। आप चाहे तो सेंधा नमक डाल सकते हैं अगर आपको व्रत में नमक खाते हैं तो, या फिर आप इस चिप्स को बिना नमक के भी बना सकते हैं। जब आप फ्राई कीजिएगा तो उसके ऊपर आप नमक छिड़क सकते हैं।
तो यहाँ पे आप, आपका मन हो नमक डालिए या फिर स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे चिप्स को मैंने एकदम साफ़ कर लिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे, जब एकदम पानी खौलने लगे ना, एकदम बॉयल होने लगे इस तरीके से, तब हमें चिप्स को पानी में में डाल देना है। तो अब हम पानी में चिप्स को डाल देंगे। और जो गैस का फ्लेम है ना, एकदम हाई रखना है, लो टू मीडियम नहीं रखना है, एकदम हाई फ्लेम रखना है। तो आलू को हम चार से पाँच मिनट तक बॉयल करेंगे। आप एक बात का ध्यान रखिएगा, आपको चिप्स डाल के ना कहीं जाना नहीं है, खड़े रहिएगा वहीं पे, वरना क्या होगा ना कि आलू एकदम मैश हो जाएँगे, पूरा गल जाएँगे। तो आलू को हमें गलाना नहीं है और एकदम पूरा पकाना भी नहीं है, थोड़ा सा इसमें कच्चापन रहना चाहिए, हल्का सा कच्चापन रहना चाहिए, बस तीन से चार से मिनट तक ही आप इसमें डालिए खोलते हुए पानी में, और उसके बाद आपको निकाल लेना। आलूओं को बॉयल नहीं करना है, अगर आप आलू बॉयल करेंगे ना तो चिप्स पूरे गल जाएँगे। तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा दो तीन मिनट में के बाद आप चेक करेंगे ना, तो यहाँ पे आप चेक करते रहिएगा, थोड़ा सा कच्चापन रहना चाहिए हल्का सा। तो बस ये यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब आलू को हम निकाल लेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, एक स्ट्रेनर ले लेंगे और आलू के चिप्स को ऐसे निकालते जाएँगे ताकि जो पानी है ना इसमें नीचे छनता जाए। तो ऐसे ही हमें स्ट्रेनर को किसी आप भगोने या बाल्टी के ऊपर रख सकते हैं और इस तरीके से आप चिप्स को निकालते जाएँगे ना तो जो भी इसमें पानी है वो नीचे आ, निकलता जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे ही हमें आलू के चिप्स को, सारे आलू के चिप्स को बॉयल कर लीजिए और उसके बाद हमें इसको धूप में सुखाना है। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल हमें इसी तरीके से हल्का हल्का बस होना चाहिए आलू, पूरी तरीके से हमें नहीं गलाना है। तो बाकी के सारे चिप्स हमें ऐसे ही बॉयल कर लेना है। और हाँ, एक बात का ध्यान रखिएगा, जब आप एक दो राउंड आप चिप्स बॉयल करते हैं ना तो पानी नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाता है, मतलब ना बॉयल होता है और एकदम गर्म नहीं रहता है। तो आप क्या कीजिएगा, थोड़ा सा रुक जाइएगा और गैस को हाई फ्लेम पे ही रखिएगा और चिप्स को अभी मत डालिएगा। जब एकदम पानी बॉयल होने लगे ना बार बार, तभी आपको डालना है। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, एक कपड़ा बिछा लेंगे, जैसे एक सूती कपड़ा या फिर आप जो भी कपड़ा बिछाना चाहते हैं या फिर प्लास्टिक पे आप चिप्स को डालना चाहते हैं तो आप ले लीजिए। और उसके ऊपर हम ऐसे पहले तो चिप्स को डालेंगे ना तो चिप्स बहुत ज़्यादा गर्म है, तो हल्का हल्का जब ठंडा होने लगे ना तो ऐसे आपको एक एक करके चिप्स धूप में फैला देना है। इस इस चिप्स को सूखने में ना दो दिन का, दो से तीन दिन का समय लगता है। अगर आज अच्छी खासी धूप है ना तो दो दिन में एकदम सूख जाते हैं और इसमें एक एक ठो ऐसे करके हम फैला देंगे। तो ये मेरा ना दूसरे दिन की शूटिंग है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एकदम करारे कुरकुरे चिप्स आलू के हमारे बनके तैयार हो गए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं।
और बहुत अच्छी धूप है तो चिप्स हमारे दो दिन में ही सूख गए थे। यहाँ पे देखिए सूख गए अच्छी तरीके से चिप्स और इस चिप्स को हम एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। जब मन करता है फ्राई कीजिए और खाना शुरू कीजिए। तो यहाँ पे देखिए अब हम क्या करेंगे ना, आपको फ्राई करके दिखाते हैं। अगर आपको सुबह चिप्स काटने का समय ना हो ना तो आप इस चिप्स को रात में भी काट के रख सकते हैं। बस आप इस बात का ध्यान रखिएगा, जो आप चिप्स काटेंगे ना आलू का, उसको बस आपको पानी में रखना है, मतलब पानी के अंदर चिप्स को रखना है। अगर आप बाहर रखेंगे तो आलू तो वैसे भी बाहर रखिए तो काला पड़ जाता है, तो आपको पानी में ही चिप्स को रखना है। और अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि जो चिप्स है ना एकदम कैसे उभर जा रहे हैं, जैसे मतलब एकदम खस्ता, एकदम कुरकुरे बने हुए हैं चिप्स हमारे। तो यहाँ पे थोड़ा सा तेल हमारा ज़्यादा ही गर्म हो गया था, इसलिए कलर डार्क आ गया है। आप थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर पे तेल है ना तभी आप फ्राई कीजिएगा, तो आपके चिप्स लाल नहीं होंगे। तो बस तेल थोड़ा गर्म ज़्यादा हो गया था इसलिए हमारे चिप्स लाल हो गए हैं। तो बस इसी तरीके से हमें चिप्स बनाना है और एक से डेढ़ साल तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगते हैं, घर के चिप्स ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अगले नई रेसिपी के साथ।